मिली जानकारी के मुताबिक नाफेड चने की बिक्री जारी करेगा। जी हां, आपको बता दें कि केंद्र सरकार के निर्णय के तहत price सपोर्ट स्कीम के तहत यानी पीएसएस के तहत चालू खरीफ सीजन में दलहनों की सरकारी खरीद 25 फीसद की जगह 40 फीसद की जाएगी। वहीं जानकारों का मानना है कि नोडल एजेंसियों के पास चने का करीब 30 लाख टन स्टॉक उपलब्ध है और अगले हफ्ते से नाफेड विविध राज्यों में रबी चना बिक्री जारी करेगा। जिन राज्यों में चने की बिक्री की जाएगी उन राज्यों के नाम और उनकी बेचे जाने वाली क्वालिटी के बारे में आइए जानते हैं। राजस्थान में चना साल 2022 का दो लाख अठानवे हजार छह सौ पिचासी टन, जबकि तेलंगाना में वर्ष 2022 का अट्ठावन हजार चार सौ अट्ठावन टन, तो मध्य प्रदेश में वर्ष 2022 का आठ लाख एक हजार आठ सौ इकसठ टन और वर्ष 2021 का अड़तालीस सौ छियासठ टन, जबकि कर्नाटक में वर्ष 2022 का जो चना है वो तिहत्तर हजार आठ सौ सोलह टन, हरियाणा में 2022 का बारह सौ अठतीस टन, जबकि गुजरात में 2021 का 548 टन और आंध्र प्रदेश में 2022 का सत्तर हजार तीन सौ तिरानवे टन शामिल है। इसके चलते गुरुवार को चने की कीमतों में खरीदारी की तुलना में बिकवाली का प्रेशर बढ़ गया और शुक्रवार को भी यही हाल देखने को मिला, जिसके चलते चने की कीमतों में गिरावट का रुझान बनता हुआ दिखाई दिया। और जानकारों का कहना है कि आगे चलकर भी चने की कीमतों में गिरावट जारी रह सकती है। Bureau report, market times TV.